ये सब शादियां स्पेशल मारेज एक्ट में दो तीन प्रोविजन हैं अगर आप देखेंगे सेक्षिन फ्री है, फोर है, फाइव है इवन फोर में भी एक महिने के नोटिस देनी होती है लेकिन अगर वो बोनाफाइडी है, माले जो इस डिस्टिक्ट में आप नहीं रखते हैं और आके सिर्फ शादी करने हैं, तो वैसे शादी को निरस्प माना जाएगी इसलिए से एक बन में पर नोटिस है लाइकवाइज यहाँ टू मन्स जो नोटिस है डियम का, इस पर की बहुत इवन क्राई वाली बात है वो सिर्फ इसलिए है, ताकि एक वेरिफिकेशन हो कानून तो था, ऐसा नहीं है कि नहीं था इन्हों ने उसमें पनिश्मेंट एट किया है, जो कि 10 years के बात होती है कोई माइनर, यह भी आपका question हो सकता है माइनर के साथ, tribal है उनकी education, उनकी sense of proportion उनकी sense of discretion and decision बहुत कम होती है as compared to educated उनको lure करना बहुत आसान है अगर उन लोगों को यह पाये जाता है कि lure करके आप यह चीच करा रहे है तो certainly it is an offense if you are able to justify on a fact कि यह जो है cheating है 420 है, 415 है, fraudulent है, 90 है, deceit है आप गुम्राह करके कर रहे हैं अगर आपकी objective जो है वो illegal है यह ज़िस्टिफाइ कर देंगे certainly sustain करेगा